इस वीडियो में हम लोग अवकलज डिफरेंशिएशन में Ncert maths class 12 के प्रश्नावली 5.2 के क्वेश्चन को करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए प्रश्नावली 5.2 में यहाँ पे है दिया हुआ है प्रश्न एक से आठ में x के सापेक्ष निम्नलिखित फलनों का अवकलज कीजिए। एक में है साइन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच, दो में यहाँ पे आप क्वेश्चन सब देख सकते हैं एक से आठ तक है, जिसमें हमको x के सापेक्ष इसका अवकलज ज्ञात करना है, जो प्रश्नावली पाँच दशमलव दो में है। तो चलिए इसके क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक नंबर क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करते हैं। यहाँ पे एक नंबर क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो एक नंबर क्वेश्चन में साइन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच, तो इसमें अवकलन ज्ञात करना है एक्स के सापेक्ष। अवकलन का मतलब होता है d y by d x, यहाँ पे एक्स के सापेक्ष कर रहा कहा जा रहा है तो d y by d x होंगे, जिसमें d y by d x हमको ज्ञात करना है। तो यहाँ पे सोल्यूशन में सबसे पहले यहाँ पे तो y बराबर नहीं दिया है, तो y बराबर हम लोग अपना से इसको मान लेते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा लेट y बराबर, लेट y बराबर यहाँ पे हो जाएंगे साइन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच हो जाएंगे, साइन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच हो जाएंगे। यहाँ पे लेट का मतलब होता है माना कि, आप यहाँ पे हिंदी में भी लिख सकते हैं, माना कि y बराबर साइन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच। अब यहाँ पे इसको हम लोग dy by D x लाने के लिए यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन करते हैं, जिसके लिए लिखते हैं D C W R two X. इसका फुल फॉर्म होता है differentiation coefficient with respect to x, जिसका हिंदी में होता है x के सापेक्ष अवकल गुणांक करने पर। तो यहाँ पे आप चाहे तो हिंदी में भी लिख सकते हैं x के सापेक्ष अवकल गुणांक करने पर। तो यहाँ पे जब x के सापेक्ष हम लोग अवकल गुणांक करते हैं, D C W R two x लिख देते हैं, तो यहाँ पे y बराबर साइन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच है, तो यहाँ पर भी d से गुना करते हैं और यहाँ पर भी d से गुना करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि दोनों तरफ d से गुना कर रहे हैं। इसके भी बट्टा में dx लिखेंगे, इसके भी पूरे बट्टा में dx लिखेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। dx नीचे है, इसके भी नीचे dx दिए, फिर चाहे तो dx से dx कटा सकते हैं। मैथ का रूल है कि दोनों तरफ अगर समान संख्या से आप जोड़ रहे हैं, घटा रहे हैं, गुना कर रहे हैं, भाग कर रहे हैं, तो फलन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो d से हम इधर भी गुना कर दिए, d से इधर भी गुना कर दिए, dx से इधर भी भाग कर दिए, dx से इधर भी भाग कर दिए, फलन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब हम लोग फार्मूला पढ़े हैं, फार्मूला जानते हैं हम लोग d sine X by d x बराबर होता है cos x, d sine by d x बराबर होता है कॉस एक्स। तो यहाँ पे एंगल एक्स है तो नीचे भी एंगल एक्स है, तो यहाँ पे ये कॉस एक्स में टूट गया है। अर्थात ऊपर और नीचे जब एंगल बराबर रहेगा तभी ये इसका डीसी टूटेगा, अवकलज टूटेगा। मगर यहाँ पे साइन का एंगल एक्स स्क्वायर प्लस पाँच है, नीचे एंगल एक्स है, तो यहाँ पे इसका एंगल बराबर नहीं है, तो इसका एंगल पहले बराबर कर लेना पड़ेगा। तो इसके लिए हम लोग इसको चैन फॉर्म पे इसका एंगल बराबर करते हैं। तो यहाँ पे हो जाएंगे d y by d x बराबर d sine x square plus पाँच, अब बट्टा इसका एंगल एक्स स्क्वायर प्लस पाँच है, तो यहाँ पे हो जाएंगे डी एक्स स्क्वायर प्लस पाँच गुने, अब यहाँ पे ये हो जाएंगे डी एक्स स्क्वायर प्लस पाँच बट्टा ये हो जाएंगे डी एक्स। अब यहाँ पे ये सिंपल में आ गया तो डी से हम इसको गुना करा देंगे और सबके बट्टा में डी एक्स लिख सकते हैं। तो यहाँ पे अब ये हो जाएगा d y by d x बराबर d sine x square plus पाँच बट्टा डी एक्स स्क्वायर प्लस पाँच गुने इसको डी से गुना करा देंगे तो ये हो जाएगा डी एक्स स्क्वायर, इसके भी बट्टा में हो जाएंगे डी एक्स, अब प्लस ये डी फाइव और इसके भी बट्टा में हो जाएंगे डी एक्स, क्योंकि ये डी एक्स दोनों के लिए था तो इसके दोनों के बट्टा में हो जाएंगे। अब इसका हम लोग डी सी तोड़ देंगे तो साइन का होता है कॉस, तो यहाँ पे हो गया कॉस, क्योंकि ऊपर और नीचे अब दोनों एंगल बराबर हो गया तो साइन एक्स का डी सी कितना होता है कॉस एक्स, तो साइन बदल जाएंगे कॉस एक्स में, एंगल जितना है उतना ही रहेगा, एक्स स्क्वायर प्लस पाँच है तो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच ही रहेंगे, इंटू यहाँ पे ये हो जाएंगे x square d x square by d x है, तो ये टूटेंगे डी एक्स के power n by d x वाले फार्मूला पे जो होता है एन एक्स के पावर एन माइनस वन होता है फार्मूला। अगर आप लोग को बेसिक अवकलज नहीं आता है तो इसका इस ये सारे अवकलज बेसिक अवकलज जो है हम बतला दिए, अगर आप लोग को नहीं आता है तो डिस्क्रिप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप वहां से जा कर के बेसिक अवकलज को देख सकते हैं, ताकि आपको एक्सरसाइज में जो बन रहा है उसको समझने में दिक्कत ना हो, तो आप वहां से देख लेंगे, देख सकते हैं जो बेसिक है अवकलज। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो इसको एन एक्स के पावर एन माइनस वन पर तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स के पावर टू माइनस वन, अब प्लस डी कोई भी कांस्टेंट राशि हो, कांस्टेंट का मतलब होता है अचर, जैसे एक दो तीन चार पाँच हो तो यहाँ पे एक्स के रिस्पेक्ट में पाँच क्या हो जाएंगे कांस्टेंट हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा इसका मान जीरो होता है, तो ये हो जाएंगे यहाँ पे जीरो। अब यहाँ पे ये हो गया कॉस एक्स स्क्वायर प्लस पाँच इंटू यहाँ पे हो गया टू एक्स। तो टू एक्स को पहले लिख देंगे तो यहाँ पे हमारा d y by d x का जो मान निकल गया तो यहाँ पे d y by d x बराबर हो गया two x into cos x square plus पाँच। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर हमारा एक है, क्वेश्चन नंबर एक हमारा बन गया। अब चलिए अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे दो है, इस दो नंबर क्वेश्चन को भी हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर दो नंबर क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो दो नंबर क्वेश्चन में भी हम लोग y मान लेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे माना कि y बराबर, या यहाँ पे हम लोग लिखेंगे लेट y बराबर। तो लेट y बराबर हो जाएंगे यहाँ पे cos sine x, cos sine x हो जाएंगे। अब इसको हम लोग डीसी करेंगे तो dc with respect to x, तो जब भी dc with respect to x हम लोग करते हैं तो यहाँ पे ये dy by D x हो जाएगा बराबर यहाँ पे ये d cos sine x बटा डी एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे डी कॉस है तो यहाँ पे d cos x by d x बराबर होता है साइन एक्स होता है फॉर्मूला। तो यहाँ पे एंगल एक्स तो नीचे भी एक्स, तब जाकर के ये साइन का कॉस कौन चीज में टूटा है, साइन में टूटा है, साइन एक्स में। अब यहाँ पर ये जो कॉस है, कॉस का एंगल यहाँ पे तो साइन एक्स है और नीचे सिर्फ एक्स है तो टूटेगा नहीं। तो यहाँ पर भी हम लोग चैन फॉर्म पे तोड़ के इसको बराबर करेंगे। तो यहाँ पे d y by d x बराबर हो जाएंगे, चैन फॉर्म पे तोड़ेंगे डी कॉस साइन एक्स बटा डी साइन एक्स, यहाँ पे जो एंगल है टोटल को नीचे उतार देंगे इंटू, फिर इसको यहाँ पे लिखेंगे d sine x by d x, x x angle यहाँ पे बराबर हो गया। और कॉस का angle sine x, sine x यहाँ पे बराबर हो गया। फिर चाहे डी साइन एक्स से डी साइन एक्स कटा देंगे, जितना है उतना ही आ जाएगा। तो अपना से जो भी चीज़ करते हैं उसको हम लोग कटाते नहीं हैं। तो अब यहाँ पे दोनों का एंगल बराबर हो गया, तो दोनों का अब यहाँ पे डीसी लिख देंगे। तो कॉस एक्स का डीसी साइन एक्स होता है, ये एंगल में साइन एक्स है, यहाँ पे ये साइन एक्स नहीं बदलेगा डीसी में, यहाँ पे एंगल में साइन एक्स है, यहाँ पे साइन एक्स का साइन एक्स ही रहेगा, सिर्फ ये बदलेगा। तो कॉस का होता है, सॉरी कॉस का माइनस साइन एक्स डीसी होता है, तो कॉस का यहाँ पे माइनस हो जाएगा साइन, और एंगल यहाँ पे साइन है तो यहाँ पे साइन एक्स हो जाएंगे एंगल इंटू साइन एक्स का डीसी यहाँ पे हो जाएंगे कॉस एक्स। अब इसको बढ़िया से हम लोग करके लिख देते हैं, तो d y by d x बराबर हो जाएंगे minus cos x into sine sine x हो जाएंगे। ये हो गया हमारा आंसर था। आई होप आप लोग को क्लियर यहाँ तक क्वेश्चन नंबर दो तक समझ में आ गया कि कैसे बनाएंगे। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर तीन है, इस क्वेश्चन नंबर तीन को भी हम लोग सोल्व कर लेते हैं। यहाँ पर देखेंगे जो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन में यहाँ पे लिखा है sine A x plus B है। क्वेश्चन नंबर तीन में sine A x plus B यहाँ पे, तो यहाँ पे तीसरा नंबर का हम लोग सोल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे लेट y बराबर यहाँ पे हो जाएंगे sine A x plus B हो जाएंगे, sine A x plus B यही क्वेश्चन है। तो अब यहाँ पे sine A x plus B है, तो अब इसको हम लोग तोड़ते हैं, डी सी अवकलज करते हैं एक्स के सापेक्ष, तो D C with respect to x, x के सापेक्ष ही करना है। तो ये हो जाएंगे d y by d x हो जाएंगे, ये हो जाएंगे d sine A x plus B बट्टा डी एक्स हो जाएंगे। अब तो हम लोग फार्मूला जानते हैं, d sine x by d x बराबर होता है कॉस एक्स होता है। यहाँ पे एंगल एक्स तो नीचे भी एंगल एक्स रहना चाहिए तभी टूटेगा। लेकिन यहाँ पे साइन का angle A x plus B है, नीचे एक्स है, तो ये तो टूटेगा नहीं। तो इसके लिए हम लोग चैन फॉर्म पे तोड़ के इसको बराबर करेंगे। तो यहाँ पे ये हो जाएंगे d sine A x plus B बट्टा डी जो भी एंगल है उसको नीचे लिखेंगे d A x plus B into, अब यहाँ पे डी से इसमें गुना करा के लिख देते हैं तो एक कांस्टेंट इसको बाहर कर देंगे, ये हो जाएगा डी एक्स, फिर डी से बी में गुना कराएंगे प्लस डी बी, अब बट्टा डी एक्स आएगा तो इसके भी बट्टा में डी एक्स और इसके भी बट्टा में डी एक्स हम डायरेक्ट यहाँ पे लिख दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो डी एक्स है तो फिर इसको नीचे लिखेंगे, फिर नीचे वाला ये जो है ऊपर आएगा और यहाँ पे डी एक्स जो है यहाँ पे डी एक्स दोनों के लिए दोनों बट्टा में हो जाएगा। जो क्वेश्चन नंबर हम लोग एक में बनाए हैं, जो क्वेश्चन नंबर एक था उसमें बनाए हैं, सेम वैसा ही इसमें हम डायरेक्ट यहाँ पे तोड़ दिए हैं। अब यहाँ पे इसका भी एंगल बराबर हो गया साइन का ए एक्स प्लस बी, ऊपर भी ए एक्स प्लस बी, नीचे भी ए एक्स प्लस बी, इसका भी एंगल एक्स, इसका भी एंगल एक्स बराबर हो गया। तो अब यहाँ पे इसको हम लोग तोड़ देंगे तो साइन एक्स का डीसी क्या हो जाएगा कॉस एक्स, तो साइन एक्स का cos x, angle A x plus B है तो ए एक्स प्लस बी ही रहेगा, इंटू यहाँ पे ए का ए होगा और d x by d x का वैल्यू एक होता है तो एक हो जाएगा प्लस डी बी है तो बी एक्स के रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट में बी क्या हो जाएंगे कांस्टेंट हो जाएंगे, और यहाँ पे कोई भी वेरिएबल राशि नहीं है तो इसका मान जीरो हो जाएगा। अगर कोई डी कोई भी कांस्टेंट हो बट्टा में डी एक्स हो तो उसका मान जीरो होता है, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे ए में एक से गुना करेंगे तो ए होगा और ए में जीरो जोड़ेंगे तो ए ही हो जाएगा। तो इसको हम लोग सही ढंग से यहाँ पे लिख लेते हैं d y by डी एक्स बराबर यहाँ पे निकल जाएगा a into cos a x plus b, a into cos a x plus b. तो आई होप यहाँ तक आप लोग को क्लियर समझ में आ गया। तो यहाँ पर ये तीन नंबर क्वेश्चन का ये हमारा आंसर हो गया। अब चलिए अब अगले क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तीन तक हम लोग ऑलरेडी सोल्व कर लिए हैं, अब चौथे क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो यहाँ पे चौथे क्वेश्चन को देखेंगे। तो यहाँ पर जो चौथा नंबर क्वेश्चन है, चौथा नंबर क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे चौथे नंबर क्वेश्चन जो है, यहाँ पे इसको मान लेंगे लेट y इक्वल टू, यहाँ पे हो जाएंगे सेक टेन रूट एक्स, यहाँ पे हो जाएंगे सेक टेन रूट एक्स हो जाएंगे। अब इसको हम लोग डीसी करेंगे तो ये हो जाएगा DC with respect to x हो जाएंगे, और ये यहाँ पे हो जाएंगे d y by d x equal to d sec tan root x बटा डी एक्स। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को हम लोग ध्यान से समझेंगे। यहाँ पर जो सेक है, सेक का एंगल दिया है टेन रूट एक्स, और यहाँ पर जो फॉर्मूला होता है d sec x by d x बराबर होता है sec x into tan x होता है, sec x into tan x होता है। अर्थात सेक का जो एंगल एक्स है, नीचे भी एंगल एक्स होना चाहिए। यहाँ पर अवकलज में आप लोग को एक फंडामेंटल याद रखना है कि इसमें बस सबका एंगल बराबर करना है। अगर एंगल बराबर हो गया तो उसका आसानी से आप डीसी लिख दीजिए, वही हो जाएगा। तो यहाँ पे सबका एंगल बराबर कर देंगे। तो यहाँ पे सेक है तो सेक एक्स का यहाँ पे एंगल टेन रूट एक्स है और नीचे एक्स है, तो यहाँ पे एंगल बराबर नहीं है तो इसका डीसी नहीं टूटेगा। डीसी तोड़ने के लिए सबका एंगल बराबर करना जरूरी है। तो इसको अब हम लोग चैन फॉर्म पे तोड़ के इसका एंगल बराबर करेंगे। तो यहाँ पे अब एंगल बराबर करना जरूरी है, क्योंकि जब तक ले एंगल नहीं बराबर करेंगे तब तक ले इसका अवकलज ही नहीं टूटेगा। तब यहाँ पे हो जाएंगे d sec tan root x बटा इसका एंगल कितना है टेन रूट एक्स, इसको नीचे लिखेंगे डी टेन रूट एक्स, फिर into d tan root x नीचे है, जो भी ऊपर से एंगल नीचे लिखते हैं इसको ऊपर लिखा जाता है, फिर यहाँ पे ऊपर लिखा लिखेंगे डी टेन रूट एक्स बटा, अब यहाँ पे फॉर्मूला होता है यहाँ पे फॉर्मूला होता है डी टेन एक्स बटा डी एक्स बराबर होता है सेक स्क्वायर एक्स, अर्थात टेन का भी एंगल जितना ऊपर है उतना ही एंगल नीचे होना चाहिए। अब यहाँ पे डी टेन रूट एक्स, यहाँ पे एंगल कितना है रूट एक्स, तो नीचे भी रूट एक्स होना चाहिए, डी रूट एक्स इंटू, अब इसको फिर से ऊपर लिखेंगे डी रूट, तो रूट का मतलब होता है वन बाई टू पावर में, तो यहाँ पे डी रूट एक्स आएगा, यहाँ पे कितना आएगा हमारा रूट एक्स, तो रूट का मतलब होता है कितना वन बाई टू, तो यहाँ पे आएगा डी रूट एक्स, तो रूट को हटा करके यहाँ पे वन बाई टू लिख दिया और बट्टा में हो जाएंगे यहाँ पे डी एक्स। अब यहाँ पे एंगल एक्स, यहाँ पे एंगल एक्स, ऊपर नीचे एंगल एक्स क्या हो गया हमारा बराबर हो गया। अब सबका डी सी यहाँ पे सबका एंगल क्या है बराबर हो गया। फिर चाहे तो डी टेन रूट एक्स से डी टेन रूट एक्स कटा सकते हैं, डी रूट टू से रूट एक्स से डी रूट एक्स कटा सकते हैं। वन बाई टू का मतलब रूट ही होता है तो इसको रूट में भी लिख सकते हैं, कटा सकते हैं। फिर यहाँ पे जितना है d sec x tan root x, d sec tan root x बट्टा डी एक्स ही आ जाए, लेकिन इसको चैन फॉर्म पे हम लोग एंगल तोड़ने के लिए बराबर किए तो इसको हम लोग कटाते नहीं है। तो अब यहाँ पे सबका एंगल बराबर हो गया तो सबका अवकलज लिख देंगे। अब तो अवकलज लिख देंगे तो सेक एक्स का कितना होता है अवकलज, sec x into tan x, तो यहाँ पे हो जाएंगे सेक एक्स, तो एक्स के जगह पे तो टेन रूट एक्स है तो यहाँ पे हो जाएंगे टेन रूट एक्स इंटू फिर टेन एक्स है तो यहाँ पे हो जाएंगे टेन एक्स, तो एक्स के जगह पे तो टेन रूट एक्स है तो tan tan root x into tan x का डीसी क्या है, क्या है यहाँ पे टेन एक्स का डीसी है, अवकलज है सेक स्क्वायर एक्स, तो यहाँ पे ये हो जाएंगे सेक स्क्वायर एक्स, तो एक्स के जगह पे रूट एक्स है तो यहाँ पे हो जाएंगे रूट एक्स इंटू ये एक्स के पावर एन वन बाई टू है तो एक्स के पावर एन वाले फार्मूला पे टूटेगा तो ये हो जाएगा वन बाई टू एक्स के पावर एन माइनस वन होता है पावर में तो one by two minus one हो जाएंगे, यहाँ पे one by two minus one हो जाएंगे। तो यहाँ पे d y by d x बराबर यहाँ पे हो जाएगा sec tan root x into tan tan root x into यहाँ पे ये हो जाएंगे सेक स्क्वायर रूट एक्स, अब बट्टा में लिख देते हैं यहाँ पे ये हो जाएंगे इंटू गुने एक बट्टा दो और यहाँ पे x का पावर हो जाएगा, जब इसको बट्टा पर के घटाव करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस वन बाई टू। तो अब माइनस वन बाई टू है तो इसको नीचे ले आके हम लोग प्लस वन बाई टू कर देंगे तो यहाँ पे हो जाएंगे ये sec Tan root x into tan tan root x into sec square root x बट्टा यहाँ पे हो जाएंगे टू, अब नी-, ऊपर से नीचे आएगा तो x के power plus one by two. अब x के power plus one by two हो गया तो अब इसको रूट लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये रूट था तो इसको प्लस वन बाई टू किए थे। तब यहाँ पे फाइनल हमारा अब आंसर आ जाएगा d y by d x बराबर sec tan root x into tan tan root x into sec square root x बट्टा टू रूट एक्स। फाइनल ये अब हमारा आंसर हो गया, ये हमारा अब क्या हो गया है, आंसर हो गया यहाँ पे। तो ये हो गया हमारा आंसर। तो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन नंबर चार को भी सोल्व कर लिए। I hope कि ये आपको समझ में आ गया कि क्वेश्चन नंबर चार को कैसे बनाना है। तो आज हम लोग Exercise 5.2 है, Exercise 5.2 में जो अवकलज है इसमें हम लोग एक नंबर से क्वेश्चन नंबर चार तक सोल्व कर लिए। तो आज के लिए इस वीडियो में हम लोग इतना ही रहने देंगे। अब जो अगले वीडियो होगा, अगले वीडियो में हम लोग पाँच से क्वेश्चन नंबर आठ तक करेंगे अगले वीडियो में। तो I hope कि आप लोग को समझ में आया हो, समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक चैनल पे नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।